Hello friends, welcome to another video. Friends, आज की वीडियो में हम Thai B L a tale of thousand stars के Episode 10 यानी लास्ट एपिसोड का स्टोरी एक्सप्लेनेशन करेंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो को पूरा देखिए ताकि आप कुछ भी मिस ना करें। और अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए ताकि आप आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिस ना करें। जाने से पहले टीएन अगले वॉलंटियर टीचर के लिए नोट्स छोड़ देता है। टीएन आखिरी बार स्कूल में आता है। वहाँ सभी विलेजर्स और बच्चे होते हैं। सभी बच्चे टीएन को अपनी तरफ से गिफ्ट्स देते हैं। मीजू टीएन को कहती है कि मैं बड़ी होकर आपकी तरह ही टीचर बनना चाहती हूँ। खमा टीएन को कहते हैं कि जब भी कोई टीचर जाता है तो यहाँ के बच्चे इसी तरह से दुखी होते हैं, पर यह पहली बार है कि विलेजर्स भी नहीं चाहते कि तुम यहाँ से जाओ। अगर तुम्हें कभी भी यहाँ के खाने की याद आए तो तुम यहाँ पे आ सकते हो। टीएन खमा को thanks कहता है। लोंगते टीएन को कहता है कि ये शर्ट आपके डिज़ाइनर शर्ट की तरह एक्सपेंसिव नहीं है, पर मैं फिर भी आपको देना चाहता हूँ। टीएन कहता है कि ये शर्ट मेरे लिए प्राइसलेस है। लोंगते टीएन को हक करके thanks कहता है। टीएन इधर उधर देख रहा होता है तो रांग उसे कहता है कि फूफा को हमने सुबह से ही नहीं देखा है। यॉर्ड आकर टीएन को कहता है कि फूफा बिजी है, इसीलिए उन्होंने मुझे आपको छोड़ने को भेजा है और आपके लिए ये डायरी दी है। टीएन टॉर्फन की डायरी ले लेता है। टीएन यॉर्ड को thanks कहता है। टीएन सबके साथ सेल्फी क्लिक करवाता है। टीएन सबको हक करके रोते हुए जाने लगता है। टीएन टॉर्फन की डायरी खोलता है तो जिस पेज पर टॉर्फन की विश पूरी नहीं थी वहाँ फूफा ने लिखा होता है कि टॉर्फन जो विश मांगना चाहती थी वो ये है, अगर मैं साल के आखिरी दिन 1000 स्टार्स काउंट कर लूँगी तो मैं विश मांगूंगी कि फूफा की लाइफ में कोई ऐसा आए जो फूफा के दिल में अपनी जगह बना सके और फूफा उसे सच्चे दिल से प्यार कर सके। टीएन ये पढ़कर स्माइल करता है। फूफा टीएन की गाड़ी जाते हुए देखता है। फूफा ने आगे लिखा होता है कि तुम भले ही उस रात 1000 स्टार्स काउंट नहीं कर पाए थे, पर तुमने टॉर्फन की विश पहले ही पूरी कर दी है। फूफा लिखता है कि मैं हमारी कहानी को यहीं पे ख़त्म करना चाहता हूँ क्योंकि यही हमारे लिए सही एंडिंग है। तुम पर हमारा कोई भी कर्ज नहीं है, इसीलिए मैं चाहता हूँ कि तुम अपनी लाइफ अब अपने तरीके से जियो और यहाँ की बातों को यहीं पे छोड़ दो ताकि तुम नई लाइफ स्टार्ट कर सको और अपनी नई लाइफ में तुम वही करना जो तुम दिल से चाहते हो। मैं तुम्हारे अच्छे लाइफ की विश करूँगा। टीएन ये पढ़कर रिंग देखकर रोने लगता है। टीएन को अपने घर आए काफ़ी वक्त हो चुका होता है। टीएन फूफा की दी रिंग पहन लेता है और फूफा को लेटर लिखने लगता है जिसमें टीएन यहाँ की लाइफ के बारे में लिखता है। टीएन लिखता है कि मेरी लाइफ अब पहले जैसी हो गई है, पर ना जाने क्यों फिर भी मैं वहाँ की लाइफ को मिस कर रहा हूँ। तुमने जैसा कहा था मैं अपनी लाइफ अपनी मर्ज़ी से ही जी रहा हूँ। टीएन लेटर भेज देता है। टीएन जवाब का इंतज़ार करने लगता है पर उसे कोई भी जवाब नहीं आता है।
टीएन तुल को नॉर्दर्न थाई रेस्टोरेंट में लेके आता है तो वहाँ का खाना देखकर तुल कहता है कि मुझे ये खाने की आदत नहीं है, ना जाने तुम ये कैसे खा रहे हो। टीएन कहता है कि मैं वहाँ महीनों रहा हूँ तो ये काफ़ी नॉर्मल है कि मुझे वहाँ के खाने की याद आ रही है। तुल कहता है कि तुम्हें वहाँ के खाने की याद आ रही है या फिर किसी इंसान की। टीएन कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है। फूफा को छींक आती है तो डॉक्टर नाम कहता है कि शायद तुम्हें कोई याद कर रहा है। फूफा कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है। एब ओंग और को देखकर खमा कहते हैं कि ये टीएन का फेवरेट था, पहले तो उसे ये बिल्कुल भी पसंद नहीं था, पर जैसे ही उसने इसे खाया उसे पसंद आ गया। फूफा ये याद करके स्माइल करता है। डॉक्टर नाम कहता है कि तुम पक्का किसी को याद कर रहे हो, तभी तो स्माइल कर रहे हो। फूफा कहता है कि मैं बस काम के बारे में सोच रहा था। डॉक्टर नाम कहता है कि मिस्टर सकदा तो पकड़ा गया है, तो ऐसा क्या काम है जो तुम खाने के वक्त सोच रहे हो। तुल टीएन से पूछता है कि तुम लाइफ में आगे क्या करना चाहते हो, क्या तुम इसी तरह घर पे बैठ के रहना चाहते हो। टीएन कहता है कि मुझे लगा था कि अब मेरे पास वक्त नहीं बचा है और मैं मरने वाला हूँ, इसीलिए मैंने कभी सीरियसली सोचा ही नहीं कि मैं आगे करना क्या चाहता हूँ। तुल कहता है कि अगर तुम्हें कुछ समझ नहीं आ रहा है तो तुम पहले अपनी ग्रेजुएशन कंप्लीट कर लो। टीएन कहता है कि मुझे पता है कि मुझे अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट करना होगा, पर मैं श्योर नहीं हूँ कि मुझे अपनी इंजीनियरिंग की डिग्री कंप्लीट करनी चाहिए या नहीं, क्योंकि मैंने इंजीनियरिंग अपनी माँ के कारण चूज़ की थी। तुल पूछता है कि फिर तुम क्या करना चाहते हो। टीएन कहता है ये तो मुझे नहीं पता, पर मैं इंजीनियरिंग नहीं करना चाहता हूँ। तुल कहता है कि हम कुछ भी करें पर एंड में तो हमें फैमिली बिजनेस ही संभालना है, तो डिग्री उतनी ज़रूरी नहीं है। टीएन फाउंडेशन के डायरेक्टर मिस्टर विनय से मिलने आता है और उन्हें फाफंडाओ विलेज से लाया हुआ गिफ्ट देता है। मिस्टर विनय टीएन से पूछते हैं कि क्या तुम्हारा विलेज जाने का पर्पस पूरा हुआ। टीएन कहता है ये तो मुझे नहीं पता, पहले तो मैं वहाँ के लोगों के लिए कुछ करना चाहता था, पर अंत में वहीं के लोगों ने मेरे लिए बहुत कुछ किया है। टीएन कहता है पहले तो मैं बस टॉर्फन का एहसान चुकाना चाहता था, पर अब जब मैंने वो कर दिया है तो मुझे समझ नहीं आ रहा है कि मैं आगे क्या करूँ। मिस्टर विनय टीएन को उसके लगाए हुए फ्लावर पॉट का एग्जाम्पल देकर कहते हैं कि हमारे लिए सही जगह वही है जो हमारे डेवलपमेंट में हमें हेल्प करे। टीएन अपनी माँ को कहता है कि अब मैं इंजीनियरिंग नहीं करना चाहता, बल्कि मैं टीचर बनना चाहता हूँ, क्योंकि मुझे बच्चों को पढ़ाने में खुशी मिलती है। टीएन की माँ कहती है कि किसी को पढ़ाना और टीचर बनने की पढ़ाई करना दोनों में बहुत फ़र्क है, क्योंकि ये काफ़ी मुश्किल है, तो तुम ऐसा क्यों करना चाहते हो, तुम कोई ढंग की पढ़ाई क्यों नहीं करते। टीएन कहता है कि मैं जब से बड़ा हुआ हूँ मुझे कुछ भी करने से पहले फैमिली की रेपुटेशन के बारे में सोचना क्यों पड़ता है, और मैं हर बार तो आपकी बात मानता ही हूँ, तो क्या आप एक बार मेरी बात नहीं मान सकते। अगले दिन टीएन के फादर टीएन को बताते हैं कि तुम एजुकेशन पढ़ सकते हो। ये सुनकर टीएन खुश हो जाता है और उन्हें thanks कहता है। टीएन की माँ टीएन को अमेरिका के इंस्टीट्यूट में पढ़ने को कहती है। टीएन मना करता है तो टीएन के फादर कहते हैं कि हमने तुम्हारी एक बात मानी है तो क्या तुम हमारी बात नहीं मानोगे। टीएन ना चाहते हुए भी हाँ कर देता है। टीएन को डॉक्टर नाम अपनी वेडिंग का इनविटेशन भेजता है जिसमें लिखा होता है कि कोई तुमसे मिलना चाहता है। टीएन ये देखकर स्माइल करता है।
डॉक्टर नाम फूफा को भी कॉल करके इनवाइट करता है तो फूफा कहता है कि मैं बिज़ी हूँ, इसीलिए मैं वहाँ पे नहीं आऊँगा। तो डॉक्टर नाम कहता है मैंने तुम्हारे लिए दो सीट्स रिज़र्व करके रखी है तो तुम्हें आना ही होगा। फूफा पूछता है कि दो सीट्स तुमने क्यों रिज़र्व की? डॉक्टर नाम कहता है कि एक तुम्हारे लिए और दूसरा तुम्हारे वॉलंटियर टीचर के लिए, मैंने उसे भी इनविटेशन भेजा है तो वो भी ज़रूर आएगा। फूफा बिज़ी होने का बहाना करके कॉल कट कर देता है। टीएन को रेडी होता देख उसकी माँ पूछती है कि क्या तुम आज किसी खास ओकेजन पे जा रहे हो? टीएन हाँ कह के कहता है कि मैं अपने सीनियर की वेडिंग में जा रहा हूँ। फूफा यॉर्ड और रांग के साथ वहाँ पे आ जाता है। डॉक्टर नाम फूफा को कहता है कि पहले तो तुमने कहा था कि तुम नहीं आओगे। फूफा कहता है कि अगर तुम चाहते हो कि मैं चला जाऊँ तो मैं अभी भी जा सकता हूँ। डॉक्टर नाम कहता है कि मैं तो बस मजाक कर रहा हूँ और अभी तो वो आया भी नहीं है जिसके लिए तुम आए हो, तो तुम जा कहाँ रहे हो। सब लोग साथ में पिक्चर क्लिक करवाते हैं। टीएन पार्टी में फूफा को ढूंढने लगता है। डॉक्टर नाम ये देखकर टीएन को कहता है कि फूफा आया तो था पर उसे कुछ काम आ गया, इसीलिए वो चला गया। टीएन कहता है शायद फूफा मुझसे मिलना ही नहीं चाहता है, इसीलिए उसने मुझे कहा था कि मैं उसे भूल जाऊं। डॉक्टर नाम को जेन बुला रही होती है तो डॉक्टर नाम टीएन से उसका नंबर लेकर चला जाता है। टीएन को देखकर यॉर्ड और रांग भी उससे मिलने आते हैं। तीनों बातें करने लगते हैं। पीछे से फूफा थोड़ी देर तक टीएन को देखता है, फिर वहाँ से चला जाता है। टीएन दुखी होकर घर वापस आ जाता है। टीएन फूफा को फिर से लेटर लिखता है और बताता है कि मैं यूएस पढ़ने जा रहा हूँ, तो शायद ये आखिरी लेटर होगा मेरा तुम्हारे लिए। टीएन लिखता है पहले मुझे लगा था कि ये दूरी मेरी यादें मिटा सकती हैं, इसीलिए मैं जाना नहीं चाहता था, पर फिर मुझे रियलाइज़ हुआ कि चाहे कितनी भी दूरी क्यों ना हो मैं तुम्हें नहीं भूल सकता। इसीलिए मैं उम्मीद करता हूँ कि मेरा ये कदम मुझे वो भूलने में मदद करेगा जो मैं भूलना चाहता हूँ। टीएन जाने के लिए पैकिंग कर लेता है। टीएन के पेरेंट्स टीएन को छोड़ने एयरपोर्ट आ जाते हैं। तुल भी टीएन से मिलने एयरपोर्ट आता है। तुल टीएन को हग करके कहता है कि तुम जब यूएस में होगे तो यहाँ के बारे में ज़्यादा मत सोचना, क्योंकि वहाँ भी कई हैंडसम लड़के होंगे। टीएन स्माइल करता है। टीएन की माँ टीएन को हग करके अपना ध्यान रखने को कहती है। टीएन भी उन्हें अपना ध्यान रखने को कहता है। टीएन के फादर भी टीएन को हग करते हैं। टीएन इधर उधर देख रहा होता है पर उसे कहीं भी फूफा नहीं दिखता है, तो टीएन सबको बाय बोलकर जाने लगता है। तभी टीएन को कॉल आता है। टीएन कॉल रिसीव करता है तो फूफा उसे गुड लक कहता है। टीएन पूछता है कि क्या तुम मुझे बस यही कहना चाहते हो? फूफा कहता है कि मैं तुम्हें मिस कर रहा हूँ। तभी पीछे से फूफा आता है। फूफा को देखकर टीएन दुखी मन से स्माइल करता है। फूफा कहता है कि मैं तुम्हें बाय बोलने आया हूँ। टीएन कहता है कि अगर तुम ऐसा ही करते रहोगे तो मैं तुम्हें कभी भी नहीं भूल पाऊँगा। फूफा कहता है कि क्या तुम्हें लगता है कि मैं तुम्हें भूल सकता हूँ? फूफा कहता है मैंने तुम्हें जो खुद को भूलने को कहा था, क्या तुम वो बात भूल सकते हो?
टियन कहता है कि तुम आखिर चाहते क्या हो, कहीं तुम फिर से अपना ख्याल तो नहीं बदल लोगे। फूफा कहता है कि मैं इस बार अपना फैसला नहीं बदलूंगा। पीछे से तुल टियन को कहता है कि तुम लेट हो जाओगे, तो टियन फूफा को कहता है कि क्या तुम मेरा इंतज़ार कर सकते हो। फूफा कहता है कि मुझे मेरे कमांडर का बेटा ऑर्डर दे रहा है तो मैं मना कैसे कर सकता हूँ। टियन स्माइल करता है। फूफा कहता है कि भले ही मुझे कितना लंबा भी इंतज़ार क्यों ना करना पड़े, मैं तुम्हारा इंतज़ार ज़रूर करूँगा। टियन फूफा को हक करता है। ये देखकर टियन की माँ अपने हस्बैंड से पूछ, टियन के फादर कहते हैं कि इसी ने विलेज में टियन का ध्यान रखा है। फूफा टियन को अपना ध्यान रखने को कहता है। टियन भी उसे अपना ध्यान रखने को कहता है। टियन फूफा को एक फ़ोटो देखकर जाने लगता है तो फूफा उसे रोककर फोरहेड पर किस करता है। ये देखकर टियन की माँ चौंक कर तुल की तरफ देखती है। तुल कहता है कि मैंने भी फूफा को आज पहली बार ही देखा है, पर वो है तो काफ़ी हैंडसम है ना। टियन की माँ चौंक जाती है। टियन चला जाता है। फूफा जब फ़ोटो देखता है तो वो उन दोनों की ही फ़ोटो होती है। अब स्टोरी दो साल बाद आती है। विलेज में सब अपनी लाइफ अच्छे से जी रहे होते हैं। फूफा यॉड और रांग के साथ बच्चों को स्टोरी सुना रहा होता है तो बच्चे फूफा को टियन के नाम से चिढ़ाने लगते हैं। फूफा पूछता है कि ये तुम्हें किसने सिखाया है, तो सब यॉट की तरफ इशारा करते हैं। फूफा यॉट से पूछता है कि नया वॉलंटियर टीचर कब तक आने वाला है। यॉट कहता है कि ये तो मुझे नहीं पता है। फूफा को गुस्सा होता देख यॉड और रांग बच्चों की छुट्टी कर देते हैं। फूफा टियन की पिक्चर देखकर स्माइल करता है। तभी फूफा को फाफंडाओ क्लिफ से इमरजेंसी अलर्ट आता है तो फूफा वहाँ पे आ जाता है। वहाँ टियन को देखकर फूफा चौंक जाता है। टियन कहता है पिछली बार तुमने मुझ पर पानी फेंका था और इस बार गन एम कर रहे हो। फूफा कहता है कि इस तरह से छुप कर आने से तुम्हें पेनल्टी लग सकती है। टियन टॉर्फन की डायरी धरती के अंदर रख देता है और उसे देर से लौटाने के लिए सॉरी कहता है और अपनी नई डायरी उठाकर कहता है कि ये मेरी डायरी है जिसमें मैं अब से यहाँ का सफ़र लिखूंगा। ये सुनकर फूफा चौंक जाता है। टियन कहता है मैं नया वॉलंटियर टीचर हूँ। फूफा को चौंका देख टियन कहता है कि तुमने तो कहा था कि तुम मेरा इंतज़ार करोगे। फूफा हाँ कह के कहता है कि मेरा ये मतलब नहीं था कि मैं तुम्हें दोबारा यहाँ पे वॉलंटियर टीचर की तरह देखूँ। टियन कहता है तुमने ही तो कहा था कि मुझे मेरे दिल की बात माननी चाहिए, तो मैं तो बस वही कर रहा हूँ। मैं सच में यहाँ पे रहना चाहता हूँ। कहीं ऐसा तो नहीं है कि तुम नहीं चाहते कि मैं यहाँ रहूँ। फूफा कहता है कि मैं नहीं चाहता कि तुम अपना फ्यूचर यहाँ पे ख़राब करो। टियन कहता है कि मैं अपना फ्यूचर ख़राब करने नहीं बल्कि मैं यहीं पे अपना फ्यूचर बनाने आया हूँ। मैं सिर्फ अपने दिल की बात सुन रहा हूँ, तो तुम्हें भी यही करना चाहिए। क्या तुम नहीं चाहते कि मैं यहाँ रहूँ? फूफा हाँ कहता है। टियन कहता है कि जब किसी की लाइफ का पर्पस दूसरों की हेल्प करना हो तो उससे भी अच्छी चीज़ें ही मिलती हैं। फूफा टियन को हक करके पूछता है कि क्या तुम मेरी बात कर रहे हो? टियन हाँ कहता है। फूफा कहता है कि उस रात तुमने एक स्टार काउंट करना मिस कर दिया था, पर मुझे वो स्टार मिल गया है और वो स्टार तुम खुद हो जो मेरी तरफ आया है। टियन स्माइल करके कहता है कि तुम्हें इतनी अच्छी बातें करनी कब से आ गई। फूफा कहता है कि अब 1000 स्टार्स पूरे हो चुके हैं तो अब तुम दोबारा से विश मांग सकते हो।
टियन कहता है कि मेरी विश यही है कि हम दोनों दोबारा कभी अलग ना हो। फूफा कहता है कि अब से ऐसा ही होगा। टियन फूफा को हक करता है। दोनों किस करते हैं। रात में टियन शावर लेके आता है, तभी बिजली चली जाती है। थोड़ी देर बाद बिजली आ जाती है तो फूफा टियन को हक करता है। फूफा टियन को कहता है कि मैं नीचे सो जाऊंगा तो तुम बेड पर सो जाओ, पर तुम्हें मुझे अपने पैरों से मसाज देना होगा। टियन फूफा के बैक पर पैर रख के बेड पर चला जाता है और कहता है कि तुमने जो मांगा था मैंने तुम्हें दे दिया। फूफा कहता है कि तुमने जितना फोर्स यूज़ किया है उससे तो मेरी कमर में और भी ज़्यादा दर्द हो जाएगा और मैं इस स्टिफ मैट्रेस पे सो भी नहीं पाऊँगा ठीक से। टियन पूछता है क्या तुम सॉफ्ट बिस्तर पे सोना चाहते हो? फूफा पूछता है कि क्या मैं ऐसा कर सकता हूँ? टियन कहता है कि पहले तुम मुझसे प्यार से बोलो। फूफा प्यार से बोलने लगता है तो टियन कहता है कि क्या तुम सिर्फ सोना चाहते हो? फूफा तुरंत से बेड पे आ जाता है। टियन टी सैशे देखकर उससे पूछता है कि तुमने अब तक इसे रखा हुआ है, इसका मतलब तुम मुझे सच में बहुत याद करते थे। टियन स्माइल करके पूछता है कि तुम्हें कैसे पता चला कि मैं तुम्हें पसंद करता हूँ? फूफा कहता है कि तुमने जिस तरह से पहली बार मुझे देखा था मैं उसी वक्त समझ गया था कि तुम मुझे लाइक करते हो। टियन कहता है कि तुम गलत हो, उस वक्त मैं तुम्हें पसंद नहीं करता था। फूफा स्माइल करके कहता है कि क्या तुम्हें पता है जब मेरा ओपोनेंट आराम से होता है तो मैं क्या करता हूँ? टियन पूछता है कि क्या करते हो तुम? फूफा कहता है चेकमेट। फूफा टियन को टिकल करने लगता है। टियन की आवाज़ सुनकर बाहर से यॉट पूछता है कि बात क्या है। दोनों चुप हो जाते हैं। यॉट स्माइल करके चला जाता है और यहीं पे ये एपिसोड और सीरीज़ ख़त्म हो जाती है। So friends that's it for this video. I hope आपको वीडियो पसंद आया हो। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ साथ बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिस ना करें। So friends thanks for watching this video. Bye bye and take care of your health.